आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Pizza McPuff की रेसिपी। हमारे जनरेशन में ये हमारे बच्चों को बहुत पसंद आती है। आप इसे मैक पिज़्ज़ा पैटीज भी कह सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा चीज़ी, टेस्टी, बढ़िया सी रेसिपी है और आसान भी। नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो मैक pizza puff बनाने के लिए सबसे पहले लगाएंगे हम इसका आटा। इसके लिए हम एक बाउल में लेंगे दो कप Maida. आप यहाँ इसे आटे से भी बना सकते हैं। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच Baking Powder, आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे नमक, एक चम्मच हम इसमें डालेंगे चीनी, चार बड़े चम्मच हम इसमें डालेंगे तेल। सारी चीज़ों को हम इस तरीके से रगड़ रगड़ कर मिक्स कर लेंगे। इसे हम कहते हैं मौन लगाना, ताकि जो हमारा Maida है उसके रेशे रेशे तक सारा तेल भिन जाए। अच्छी तरीके से हमने आटे में तेल को मिक्स कर लिया है। इस तरीके से आटे को मुट्ठी में बांध कर देखेंगे, अगर ये बंध रहा है तो समझ लीजिए कि बिल्कुल परफेक्ट मौन हुआ है। अब हम लेंगे फ्रिज का ठंडा पानी और इसी से इस आटे को लगाकर तैयार करेंगे, क्योंकि ठंडे पानी से इस आटे को लगाने से ये बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होता है। एक साथ हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इस आटे को लगाएंगे और आटे को हमें थोड़ा सख्त गूंदकर तैयार करना है। तो इस तरीके से आटे को हमने सख्त लगाकर तैयार कर लिया है। आटा हमारा अच्छी तरीके से सेट हो जाए तो इसके लिए हम इसे कपड़े से ढककर दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है तब तक बना लेते हैं हम इसकी Stuffing. Stuffing बनाने के लिए हम यहाँ पे लेंगे एक पैन और इस पैन में हम डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल को हम अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को इस तरीके से चलाते हुए इसे हल्का सा सौते कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे पकाकर लाल नहीं करना है। जैसे ही इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी हल्का सा सौते कर लेंगे। जैसे ही प्याज का हल्का सा कलर चेंज होने लगेगा तब हम इसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ गाजर। गाजर को पकने में टाइम लगता है तो इसे थोड़ा सा भूनकर इसे हल्का सा पका लेंगे। यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखिए कि सारी चीज़ों को हम मीडियम फ्लेम पर ही भूनेंगे। गाजर हमारा हल्का सा पक चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। अब हम इसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच फ्रेश कॉर्न। सारी चीज़ों को डालने के बाद हम इसे मीडियम फ्लेम पर सौते करेंगे। सब्जियों को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ इसे हल्का सा सौते करना है ताकि हमारी सब्जियों में क्रंचीनेस बरकरार रहे। सब्जियों को एक मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून काली मिर्च। नमक हम डालेंगे स्वाद के अनुसार। हल्का सा इसे मिक्स कर लेंगे।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो से तीन चम्मच फ्रोज़न मटर। ये डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच पिज़्ज़ा सॉस। तो यहाँ पे पिज़्ज़ा सॉस आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच टमाटर केचप। सॉस डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे सारे सॉस को हमने सब्जियों में अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच चिली फ्लेक्स। आप यहाँ पे इसे अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे पिज़्ज़ा मसाला। साथ ही में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ओरिगेनो। आजकल ये सारी चीज़ें किसी भी सुपरमार्केट या किराने की दुकान में बड़ी आसानी से मिल जाती हैं। तो यहाँ पे हमारी स्टफिंग बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम इसे पाँच मिनट ठंडा होने देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम आटे को देख लेते हैं। तो आटा भी हमारा बिल्कुल सेट होकर रेडी हो चुका है। तो एक बार हम इस आटे को हल्का सा मसल लेंगे। आटे की हम इस तरीके से छोटी छोटी लोई बना लेंगे। पहले हम इस लोई को इस तरीके से घुमा घुमा कर उसका पेड़ा बना लेंगे। इसके बाद हम इसे बेलन से बेल कर इसकी एक रोटी तैयार करेंगे। रोटी को हमें बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है। यहाँ पे आप इस रोटी को किसी भी तरीके से बेलें, क्योंकि हमें इस रोटी को काट कर इसको चौकोन शेप देना है। अब मैंने यहाँ पे लिया है पिज़्ज़ा कटर और इसी पिज़्ज़ा कटर से हम इस रोटी को चौकोन शेप में काट लेंगे। अब हम इसके ऊपर बीच से भी एक कट लगा देंगे, बिल्कुल इस तरीके से। इसके बाद हम इसके चारों तरफ लगाएंगे इस तरीके से पानी। तो दोनों कट के ऊपर हम अच्छी तरीके से पानी लगा लेंगे, ताकि जब हम इसका पॉकेट बनाएं तो इसको चिपकाने में बिल्कुल भी परेशानी ना हो। स्टफिंग हमारी बिल्कुल ठंडी हो चुकी है, तो अब हम इसमें डालेंगे चीज़। मैंने यहाँ पे ब्रिटानिया का पिज़्ज़ा चीज़ यूज़ किया है। आप यहाँ पे मोज़रेला या डाइस चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पे एक बात का ध्यान रखें कि स्टफिंग ठंडी होने के बाद ही आप इसमें चीज़ डालें। आप इसे बिना चीज़ के भी बना सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे बिल्कुल इसे मैकडी जैसा बना रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे हमने भर भर के चीज़ यूज़ किया है। अब हम इस स्टफिंग को इसके अंदर भरेंगे। स्टफिंग आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी भर सकते हैं। तो अच्छी तरीके से स्टफिंग को भर देंगे। अब दूसरी परत को उठाकर इसके ऊपर सेट कर देंगे। बिल्कुल इस तरीके से हल्का हल्का इसे साइड साइड से सेट कर देंगे। ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ताकि जब हम इसको तलें तो इसकी स्टफिंग बाहर ना निकले।
अब हम इस तरीके से लेंगे एक फोक यानी कि कांटा चम्मच और इस तरीके से इसे साइड साइड में प्रेस करते जाएंगे। ऐसा करने से एक पैटर्न भी बन जाता है और साथ ही ये बहुत ही अच्छी तरीके से सील भी हो जाता है। तो इस तरीके से हम चारों तरफ इसे कांटा चम्मच से दबा देंगे। तो ये लीजिए, हमारा पहला Pizza McPuff बनकर तैयार हो गया है। और इसी तरीके से हम बाकी pizza puff भी बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम इसे तलना शुरू करेंगे। इसके लिए मैंने कढ़ाई में रखा है तेल और तेल को हमने अच्छी तरीके से गर्म किया है। अब हम इसे इसमें डालेंगे। तो कढ़ाई में दो से तीन पफ डालकर हम इसे तलेंगे। एक साइड ये हल्का सा सिक जाएगा तब हम इसे दूसरी साइड पलट देंगे। हम इसे अच्छी तरीके से पलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। तो पफ हमारा अच्छी तरीके से सिक कर बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के पफ को भी हम इसी तरीके से तलकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि कितना परफेक्ट बना हमारा pizza puff. बाहर से बहुत ज़्यादा क्रंची, अंदर से सॉफ्ट और चीज़ी, बिल्कुल मैक स्टाइल pizza puff, जिसे आप बड़े-बड़े मॉल्स और होटलों में जाकर काफ़ी पैसे पे कर कर खाते हैं, उसे इस तरीके से घर में बनाना बहुत ही आसान है और काफ़ी सेफ भी। तो आप इस नई नई रेसिपी को ट्राई करें और इसे अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।